दोस्तो आज हम बात करेंगे सालम पाक के बारे में ये सालम पाक के क्या फाइदे हैं, कैसा आपको लेना है, इसके इंगिडेंस क्या है, साइटिफेट क्या है ये सारी जानकारी जो है आज किस वडियो में आपको दूँगा देखे ये सालम पाक को जो है बहुत सारी कंपरिया मुनाती हैं तो आप चाहे तो किसी भी कंपरिया ले सकते हो इसे आप जो आयरवेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसे जो है खरी सकते हो या आप इसे ऑनलाइन भी मगा सकते हो ओनलाइन खरीदने के लिंक के वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है और अगर हम इसके इंग्रेंस की बात करें यानि कि ये सालम पाक में क्या-क्या चीजें सामिल की गई हैं अगर इसकी बात करें तो देखी इसमें जो है सालम पंजा, सफेद मुसली, बादाम, पिस्ता, अक्रोड, चरोंजी, गोखरु, घी, आदिस प्रकार के और भी कई इंग्रेंस जो हैं सामिल किये गए हैं जिससे ये मैडिशन हैं बनाए गई है तो दोस्तों फाइदों के अगर हम बात करें तो सालम पाक जो है बहुत ही जबरदस्त और इफेक्टिव दवा है ये बलवर्धक होती है ये जो है पूरे सरीर को बल देती है अगर आपको जनरल विक्नस, कमजोरी रहती है और कमजोरी के कारण जो है आलश्य बना रहता है कोई काम करने की जो है इच्छा नहीं होती है तो उसको ये दूर करता है आलश्य दूर कर चुस्ती फूर्ती लाता है और सरीर को एनरजी देता है और देखे बल वर्धक और वीरी वर्धक इसको पूरुसों के लिए माना गया है यह वीरी को गाड़ा बनाता है और वीरी का पतलापन दूर करने में भी यह विसेस रूप से उपयोगी रहता है इस्पम को हेल्दी बनाता है जो लोग दूबले पतले हो जो लोग कमजोर हो जिन लोगों के सरीर में कमजोरी हो ऐसे सब भी लोगों के लिए सालम पाक विसेश रूप से ज़्यादा फाइदेमंद है और देखे इसके लावा ये जो है नर्वस सिस्टम को तागद देता है तनाओ और मांसिक कमजोरी को दूर करता है और इसके लावा ये जो है आपके डाइजिशन को भी जो है इंप्रूफ करता है और डाइजिस्टिब सिस्टम को मजबूत बनाता है और साथी मसल्स यानि मान स्पीश्यों के दर्द को दूर करने में मदद करता है इसके साथी देखे यह आपके इम्मिनिटी को भी बूश्ट करता है रोग प्रतिरुदक शम्ता को भी जो है बढ़ाता है तो दोस्तो इस प्रकार से देखा आपने की सालम पाक के कितने सारी फायदे है अब अगर हम इसके डोस की बात करें तो एक से दो चम्मस तक आप दिन में दो बार तक हो ले सकते है और आप इसे मिस्री मिले हुए गर्म दूद के साथ लीजिए इस तरह अगर आप इसको लोगे तो आपको इसके काफी बड़िया फायदे हैं वो देखने को मिलेंगे साइडिफेट की अगर हम बात करें तो इसका ऐसा कोई साइडिफेट नहीं है लेकिन फिर भी कुछ हैल्थ में इश्यो लगता आपको से लेने के बाद तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हो और इतिक जानकारी के लिए आप गोक्टर से भी सलाय हो ले सकते हैं अब दोस्तों लास्ट में मैं आपको कुछ एडवाइस भी देना चाहूंगा अगर आप इस सालम पाग लेते हैं तो जैसे कि आपको एलकोहल नहीं लेना है इसके लावा मिर्च मसाला, खटी चीजें, जंक फूड, फास पूड, मैदे से बनी हुई चीजें ये सब आपको बंद करना है देखे आप हेल्दी फूड लीजिए हेल्दी लाइब इस्टैल फॉलो करिए और टाइम पे खाईए, टाइम पे सोईए दिन बर साही मातरा में आप पानी जरूड पीजिए एक्सेसाइस करिए तो इन सब एडवाइस को आप फॉलो करें ताकि आपको इसका और भी अच्छा खासा फाइदा है वो देखने को मिले तो दोस्तो ये थी सालम पाक के बारे में जानकारी फिर भी कोई सवाल है आपका कुछ पूछा जाते हैं आप तो आप मुझे कॉमेंट्स को दोड़ा भी पूछ सकते हैं दोस्तो वीडियो को आपको पसंद आए हूँ तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुचे मेरे नाम है जितेश और आपने इस वीडियो को इतना किमती समय दिया उसके लापका बहुत बहुत धन्यवाद